Hello friends, welcome to our KnowledgeGuruKajal channel. आज की वीडियो बहुत है खास, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जो है ना ट्रिपल सी का अगस्त वालों का certificate आ गया है। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि ट्रिपल सी का जो certificate है आपका इसमें इस महीने में ही आ जाएगा, वो भी दिवाली से पहले। तो हमारी जानकारी देखिए बिल्कुल करेक्ट निकली, दिवाली से पहले आपका certificate आ गया। तो आज की इस वीडियो में हम बताएंगे कि आप अपना certificate कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। उसके लिए मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे दिया है ताकि आपको डाउनलोड करने में कोई दिक्कत ना हो। तो चलिए आपका टाइम वेस्ट नहीं करते हैं और वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो गाइस, ट्रिपल सी का certificate देखने के लिए आप सिंपली यहाँ गूगल में टाइप करेंगे ट्रिपल सी certificate. इसको टाइप करने के बाद जैसे ही आप सर्च लगाएंगे तो आपके सामने ये जो सबसे ऊपर जो दिखाई दे रहा आप यहाँ पर क्लिक कर देंगे। इस पर क्लिक करने के बाद देखिए आपके सामने ये ट्रिपल सी certificate का मेन पेज ओपन हो जाएगा। देखिए ये हो गया। तो यहाँ पर दो ऑप्शन दिखाई देंगे, एक होगा रेगुलर certificate का, एक होगा मॉड्यूलर certificate का। तो आपको यहाँ पर सिंपली रेगुलर certificate पर क्लिक कर देना है और जब आप इस पर नीचे आएंगे तो आपको ऑप्शन दिखाई देगा कोर्स फोर मीन्स एग्ज़ाम। ये रहा एग्ज़ाम का नाम, यहाँ से सेलेक्ट करना है। तो चलिए सेलेक्ट कर लेते हैं। हमारा कोर्स क्या है, कोर्स ऑन कंप्यूटर कॉन्सेप्ट है ना, तो इसको क्लिक कर लेंगे। इसको क्लिक करने के बाद देखिए ईयर दिया हुआ है तो यहाँ से ईयर को सेलेक्ट कर लेंगे। ईयर सेलेक्ट करने के बाद ये कर लिया ईयर सेलेक्ट। अब यहाँ पर आ रहा है मंथ, तो यहाँ से अब जिस महीने भी एग्ज़ाम था उस महीने को सेलेक्ट कर लेंगे। तो देखिए आप देख सकते हैं यहाँ अगस्त शो हो रहा है, तो ये रहा अगस्त पर क्लिक कर देंगे। अगस्त पर क्लिक करने के बाद जो भी आपका रोल नंबर है उस रोल नंबर को आप यहाँ पर एंटर कर देंगे। तो चलिए हम एंटर कर देते हैं। रोल नंबर एंटर करने के बाद आपको एक नीचे ऑप्शन दिखाई देगा डेट ऑफ बर्थ का। यहाँ पर आपको डेट ऑफ बर्थ जो टाइप करनी है, ध्यान रखना है टेंथ के certificate के अकॉर्डिंग ही टाइप करनी है। तो चलिए टाइप कर लेते हैं डेट ऑफ बर्थ। इसको टाइप करने के बाद आप ध्यान रखना डेट ऑफ बर्थ जैसे दी हुई है ना, बिल्कुल आपको ऐसे ही करनी है जैसे मैंने की है। तो इसे टाइप करने के बाद जो नीचे ब्लू पट्टी में कैप्चा कोड दिखाई देगा वो कैप्चा कोड आपको एंटर कर देना है। यह सभी के में अलग-अलग होता है, तो मेरी में इस टाइम जो कैप्चा कोड है मैं उसको एंटर कर देती हूँ। इसको एंटर करने के बाद देखिए ये वाला है।
इसको एंटर करने के बाद आपको नीचे एक ऑप्शन दिखाई देगा कि आप जो है ना वेरिफिकेशन ईमेल के द्वारा कराना चाहते हैं या मोबाइल के द्वारा कराना चाहते हैं। तो गाइस अगर आप ईमेल के द्वारा कराना चाहते हैं तो यहाँ पर अपनी ईमेल आईडी एंटर करेंगे और मोबाइल के द्वारा कराना चाहते हैं तो यहाँ पर अपना वही मोबाइल नंबर आप एंटर करेंगे जो आपका स्टार्ट हो, क्योंकि इसको एंटर करने के बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी कोड आएगा और वो ओटीपी कोड आपको यहाँ जहाँ लिख रहा है ना वेरिफिकेशन कोड, वो आपको यहाँ एंटर करना होगा। सिंपली उसे इन दोनों को एंटर करने के बाद नीचे आपको सबमिट वाला ये बटन दिखाई देगा, आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपका certificate ओपन होकर आ जाएगा। और गाइस मैं आपको बता दूं, डाउनलोड certificate करने के बाद वहां पर एक प्रॉब्लम भी आ गई डिजिटल certificate की, तो मैंने उसके ऊपर एक वीडियो बनाई हुई है। आप ऊपर दिए गए आई बटन पर क्लिक करें और उस वीडियो से जानें कि कैसे आप अपने certificate को डिजिटल में अच्छे से कन्वर्ट कर सकते हैं। तो गाइज ये थी आज की वो इन्फॉर्मेशन। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अभी के लिए बस इतना ही। हम डेली आठ बजे मिलते हैं। तो good bye guys, take care and thank you for watching this video.